अपराजिता अपराजिता का पुष्प, फल, पौधा सब कुछ वशीकरण के प्रयोग होता है, तंत्र क्रियाओं में प्रयोग होता है। आज हम आपको एक खास बात बताएंगे। देखिए, अपराजिता जो होता है वह नीला और सफेद दो रंगों में होता है, जो पुष्प होता है, और इस पुष्प को विष्णुकांता भी कहते हैं। अगर आपके घर में अपराजिता का पौधा है तो इसका मतलब भगवान श्री हरि विष्णु साक्षात आपके घर में है। हालांकि इस पौधे को, अपराजिता को जो प्रयोग है, तंत्र मंत्र और टोने टोटके के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। अपराजिता का आपको सबसे पहले तो निमंत्रण देके आइए, आप उनसे बोल कर आइए कि आपको किस काम से उनको लेने जाना है, और अगले दिन आप उसको लेकर आइए पुष्प को और छाया में सुखाइए। तो इसको आप रखिए हमेशा अपने पास। यह पुष्प जो है ना, बहुत ही दुर्लभ एक तंत्रों वस्तु हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं आज हम आपको एक खास प्रयोग। देखिए, कभी-कभी क्या होता है कि आपके पीछे कोई है, आपको कोई परेशान कर रहा है, कुछ अपसज शक्ति आपको परेशान करती है, या फिर रात में आपको सपने में बार-बार कोई व्यक्ति, मृत व्यक्ति आपको दिखता है, आप परेशान हैं, तो आप एक छोटा सा काम कीजिए। ब्लू कलर का जो अपराजिता होता है उस पौधे की जड़ को, या आप थोड़े से दिन पहले आप एक दिन प्रणाम करके आइए उस पौधे को, और अगले दिन जाकर थोड़ा सा तोड़ कर ले आए, इसको धूप दीप दिखाइए और साफ कर लें, और फिर ब्लू कलर के कपड़े में बांधकर आप अपने पास हमेशा रखिए। आप सोते हैं तो अपने तकिए के नीचे रखिए, आप इसे चाहे तो धारण भी कर सकते हैं। इससे क्या होता है ना, जो ऊपरी वाला हाय बदुआ, उसे आपको मुक्ति मिल जाती है। अगर आपको लगता है कि आपके घर में किसी ने टोने टोटके करी हैं, कई बार ऐसा देखा गया है कि बहुत सारे लोग घर के दरवाजे पर कोई फेंक कर चले जाते हैं, तो ऐसे में आप अपराजिता, सफ़ेद वाला जो अपराजिता पुष्प होता है उसका जड़ लेकर आइएगा और उसको ब्लू कलर के कपड़े में बांधकर घर के मुख्य दरवाजे के ऊपर लगा दें बाहर की तरफ से। आप देखिएगा कि लोगों का टोना टोटका, नजर दोष सब हट जाएगा और आपकी परेशानी समाप्त होगी। धन की मुश्किलों को दूर करता है अपराजिता। आपको लगता है कि लाख प्रयास करने के बावजूद भी बरकत नहीं है, खुशियां नहीं आ रही जीवन में, तो ऐसे में रविवार के दिन अपराजिता, ब्लू अपराजिता के दिन थोड़ा सा लेकर आइए और उसे किसी चांदी के डिब्बे में बंद करके पूजा स्थान पर पहले धूप दीप दिखा लीजिए, फिर पूजा स्थान पर डिब्बे के रखिए और नियमित रूप से धूप दीप दिखाते रहिए, धन आता रहेगा। क्योंकि कहा जाता है कि अगर आप अपराजिता का धन अगर घर में ले आते हैं तो चोरी भी नहीं हो जाती, नेगेटिव एनर्जी भी दूर रहती है और गरीबी भी दूर हो जाती है, नौकरी में सफलता भी देता है। अगर आपको लगे कि जॉब में लगातार असफलता मिल रही है, नौकरी में लग नहीं रही, तमाम तरह की परेशानी है, तो आप हनुमान जी के चरणों में जाकर अपराजिता का पुष्प अर्पित करें। ग्यारह अपराजिता का आप अर्पित करें हनुमान जी के चरणों में, या आप माँ दुर्गा को ही अर्पित करें। जो भी भगवान आपके घर के आसपास है वहीं जाकर आप अर्पित कर दें तो आपके नौकरी, व्यापार, व्यवसाय में आपको सफलता मिलती है। अब अपराजिता का प्रयोग आप धन की प्राप्ति करने के लिए कर सकते हैं। धन आने के अगर बाद नहीं खुल रहे हैं तो आप नियमित रूप से अगर आप घर में यह प्रयोग कर सकते हैं। शिव जी को आप अपराजिता का पुष्प अर्पित करें तो धन आने लगता है और धन की समस्याएं दूर होती है, जीवन से जो परेशानियां हैं वो समाप्त हो जाती है। तो अपराजिता के बहुत सारे प्रयोग हैं, आप कोई भी एक प्रयोग कर लें अपनी मन्नत के अनुसार। धन्यवाद।